हेलो nios स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। स्वागत है फिर से आप सभी का आप ही के चैनल Jitender Arya Classes में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आपका ट्वेल्थ क्लास के साइकोलॉजी के पेपर के बारे में, जिसका कोड है 328। तो ये जो पेज है स्टूडेंट्स वो मैंने nios के ऑफिशियल साइट से निकाला है, क्योंकि आपको पेपर पैटर्न समझाने से पहले पेपर में क्या-क्या आता है उसके बारे में आपको पता होने से पहले ये पता होना चाहिए कि कौन सा मॉड्यूल जो है आपका कितने मार्क्स का आता है, मार्क्स की distribution किस तरीके से करी जाती है। तो यहाँ पर आपका दे रखा है फर्स्ट मॉड्यूल जो दे रखा है foundation of behaviour first, foundation of behaviour second, human development, personality और ग्रुप प्रोसेस। ये सारे आपके 18 मार्क्स के आते हैं और आपका एक लास्ट आपका वर्क एंड स्ट्रेस जो है आपका 10 मार्क्स का आता है, तो टोटल आपका हो जाता है आपका 18 मार्क्स का। यहाँ पर अगर हम आगे चलते हैं तो यहाँ पर आपका जो फाउंडेशन वन बिहेवियर है उसके अंदर कौन-कौन से टॉपिक इंक्लूड होते हैं, आपके कोर्स की बेसिकली कंटेंट के बारे में बता रखा है। यहाँ पर वीडियो को स्लो चला रहा हूँ, यहाँ पे आप वीडियो को पॉज भी कर सकते हैं बीच में अगर आपको कोई सा टॉपिक ध्यान से देखना हो तो यहाँ पे आप बिल्कुल देख सकते हैं। तो इसके बाद स्टूडेंट्स यहाँ पे हम डायरेक्टली स्टार्ट करते हैं अपना question paper. तो यहाँ पर क्या है, this question paper consist of 35 question, इस question paper में 35 क्वेश्चन है। और यहाँ पर सेक्शन ए में जो है वो आपके 25 क्वेश्चन हैं और सेक्शन बी में आपको चॉइस मिलेगी 5 प्लस 5, यहाँ पे तभी टोटल 35 दे रखे हैं, बट आपको को-, करने कोई भी थर्टी, 30 अटैम्प्ट हैं, सिर्फ 30। तो यहाँ पे 8 पेजेस हैं आपके प्रिंटेड इसमें। तो आप अपना रोल नंबर यहाँ पर लिखेंगे, कोड नंबर आपका ये दे रखा है, सेट ए है, साइकोलॉजी मनोविज्ञान 328। Let's start. तो यहाँ पर आपका day and date of examination आ जाएगा, 2 इन्विजिलेटर्स के साइन आ जाएंगे। और यहाँ पे जो आपकी जनरल इंस्ट्रक्शंस दे रखी हैं, तो स्टूडेंट्स यहाँ पे जनरल इंस्ट्रक्शन जो हैं वो मैंने पहले वाली वीडियोस में आपकी सारी समझा रखी हैं, तो अगर आपको समझनी हो तो आप पीछे वाली वीडियोस एक बार देख सकते हैं सिर्फ जनरल इंस्ट्रक्शंस के लिए। बाकी हम यहाँ पर अपना शुरू करते हैं एग्जैक्टली एग्ज़ाम। तो साइकोलॉजी 328, तो आपका 3 आवर्स का ही पेपर होता है और टोटल 100 मार्क्स का होता है। तो यहाँ पर कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस लिखी हुई हैं कि आपका सेक्शन 2 बटे हुए हैं, आपका ए और बी, ठीक है। ए में जो है वो सारे अटैम्प्ट करने ज़रूरी हैं आपको, और बी में जो है वो आपको चॉइस दे रखी है, आप उसमें से कोई भी एक अटैम्प्ट कर सकते हैं, उसके अगर उसके बारे में हम आगे बात करेंगे। और यहाँ पे क्या है, आपको 4 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन दे रखे हैं, मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में आपको 4 ऑप्शन दे रखे हैं। तो आप अपनी आंसर बुक में ये जैसे आपने मान लिया अगर आपका सी ऑप्शन आपको ठीक लग रहा है तो सी ऑप्शन के साथ साथ जैसे फर्स्ट में मान लीजिए आपका स-, मान लेते हैं कि सी ऑप्शन ठीक है, तो यहाँ पे लाइन ऑफ पाम्स भी आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो समझ गए। तो हम स्टार्ट करते हैं आपका पहले क्वेश्चन से। Psychology attempts to understand. Psychology basically किस चीज़ को अंडरस्टैंड करती है, ह्यूमन बिहेवियर को, एनिमल बिहेवियर को, लाइंस ऑफ पाम्स को और ह्यूमन ब्रेन को। तो बेसिकली ये आपका ह्यूमन बिहेवियर पे डिपेंड करती है, ह्यूमन ब्रेन के बारे में नहीं पढ़ती, एनिमल से तो हमें कोई मतलब ही नहीं है बेसिकली। और लाइंस ऑफ पाम्स, आपने देखा ना हाथों की लकीरें पढ़ना जो वो पढ़ते हैं लोग, तो उस बेसिस पे नहीं है। तो ये आपका ह्यूमन बिहेवियर के ऊपर है। तो आपका जो मनोविज्ञान है वो का समझने का प्रयास है आपका मानव व्यवहार। उसके बाद आपका है सेकंड क्वेश्चन, Visual sensation is receive through, आपकी जो विजुअल सेंसेशन है, आप मतलब आ, ये आपको कुछ अजीब सा वर्ड लिखा हुआ है, हिशे संवेदना कहाँ से प्राप्त होती है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि आपको विजुअल मतलब आप कहाँ से देखते हो, जीभ से देखते हो नहीं, नाक से देखते हो नहीं, कान से देखते हो नहीं, जीभ से हम स्वाद लेते हैं, नाक से सूंघते हैं, कान से सुनते हैं। तो इसका आंसर है ई, जो ई वाई ई है आपका आई, तो इसका जो बी ऑप्शन है वो बिल्कुल ठीक है, हम आई से विजुअल सेंसेशन मिलती है। उसके बाद है आपका third, which of the following is not a sense organ. इनमें से कौन सा एक सेंस ऑर्गन नहीं है? तो आपका विजन, टच, स्लीप और ऑडिशन। तो आपका जो दृष्टि है, ठीक है, ये बेसिकली आपका यहाँ पे लिखा हुआ था दृष्टि, दृश्य संवेदन। तो बेसिकली यहाँ पे हमें पता चल गया क्या था ये। तो यहाँ पर आप देखिए आपका सेंसरी ऑर्गन कौन सा नहीं है, तो आपका स्लीप जो है एक सेंसरी ऑर्गन नहीं है। फोर्थ वाला दे रखा है, यहाँ पर आप इसको देख सकते हैं कि आपको अगर आता है तो आप प्लीज़ इसको अटेम्प्ट कीजिए। अगर आपने बुक्स पढ़ रखी हैं अच्छे से तो आप समझ समझ के चीज़ों को बना सकते हैं। क्वेश्चन आंसर से बेसिकली बात कर रहा हूँ मैं अभी। तो यहाँ पर आप देखेंगे आपका एमसीक्यू दे रखे हैं, आप इनको आराम से पढ़ सकते हैं, वीडियो को पॉज कर सकते हैं, बिल्कुल इनको आराम से एनालाइज कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए अब आपके दो मार्क्स वाले क्वेश्चन स्टार्ट हो जाते हैं। और क्वेश्चंस के लिए मैं आपको यही सलाह दूंगा स्टूडेंट्स कि अगर आपने चैप्टर अच्छे से पढ़ रखा है तो अपनी लैंग्वेज में बना के लिख सकते हैं, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई टीचर्स मार्क्स कट नहीं करेगा अगर आपकी लैंग्वेज सही है और आंसर आपने अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन दिया है तो। यहाँ पर आप क्वेश्चंस पढ़ सकते हैं students. What are the four laws of perpetual organisation, जो आपकी प्रत्यक्षात्मक संगठन है इसके चार नियम बताने आपको, इसकी व्याख्या करनी है। What is the long term memory, दीर्घकालिक स्मृति क्या होती है, उसको एक्सप्लेन करना है, व्याख्या करनी है। What do you understand by moral development, नैतिक विकास से आप क्या समझते हैं, उसकी व्याख्या करनी है, आपको एक्सप्लेन करना है। तो ये सारे आपके दो दो मार्क्स के हैं। तो बेसिकली आगे आप आराम से देख सकते हैं, मैं वीडियो को स्लो चलाऊंगा। यहाँ पे नाइन्थ टेंथ इलेवेंथ क्वेश्चन देख सकते हैं, जो आपका नाइन्थ टेंथ है वो आपका दो मार्क्स का है और यहाँ से उसके बाद आपके चार मार्क्स वाले क्वेश्चन शुरू हो जाते हैं। यहाँ पर आप इनको ओवर आराम से देख सकते हैं स्टूडेंट्स। अगर आपको इनके वीडियोस के अगर आपको इस क्वेश्चन क्वेश्चंस के पेपर के सॉल्यूशन चाहिए तो आप प्लीज़ फिर कमेंट में हमें बता सकते हैं, हम उनकी वीडियोस बनाएंगे और आपको इन डिटेल सारी एक एक चीज़ें बताएंगे। यहाँ पे अभी इलेवेंथ क्वेश्चन देख लिया, ट्वेल्थ क्वेश्चन देख लीजिए, थर्टीन क्वेश्चन देख लीजिए। ये जो हैं आपके सारे चार चार मार्क्स के हैं। यहाँ पर आगे देखेंगे फोर्टीन क्वेश्चन है, differentiate between cross section and longitudinal approach to study of development. यहाँ पर हिंदी में लिखा हुआ है, आप इसको आराम से पढ़ सकते हैं।
यहाँ पर आपका fifteen question, what do you understand by defence mechanism. Sixteen question, describe some psychological inventions, आगे पढ़ सकते हैं आप। तो यहाँ पर अब मैं आपको वीडियो को स्लो चला रहा हूँ ताकि आप अच्छे से वीडियो को देख सकें स्टूडेंट्स। ये भी फोर मार्क्स का है, ये भी फोर मार्क्स का है, ये भी फोर मार्क्स का है। वीडियो को पॉज करके आप देख सकते हैं। ट्वेंटी क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे आपका लास्ट जो है वो चार मार्क्स का है, इसके बाद ये आपके ख़त्म हो जाते हैं। यहाँ पर आपका ये लास्ट चार मार्क्स का है। तो describe four important behaviour which help in prompting health, promoting health. तो यहाँ पर आपका फोर्थ नंबर वाले क्वेश्चन ख़त्म हो जाते हैं और सिक्स नंबर वाले अब यहाँ से शुरू हो जाते हैं। तो ट्वेंटी वन, ट्वेंटी टू आपका छः छः मार्क्स वाले हैं, तो आप इनको आराम से एज्यूम कर सकते हैं, एनालाइज कर सकते हैं कौन से चैप्टर के हैं ये, आपको किस तरीके से इनको अटैम्प्ट करना पड़ेगा। तो ये बहुत बेसिक चीज़ होती है कि अगर आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो उससे पहले आपको exam pattern पता होना चाहिए स्टूडेंट्स। तो यहाँ पर आप देखेंगे twenty three question, twenty four question, ये भी आपका छः छः मार्क्स के हैं, आप इनको देख सकते हैं, वीडियो पॉज कर सकते हैं। ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन आपका लास्ट क्वेश्चन है, सिक्स्थ क्वेश्चन। तो यहाँ से अब आपका शुरू होता है सेक्शन नंबर बी। तो सेक्शन नंबर क्या होते हैं, आपके दो ऑप्शंस होते हैं। ऑप्शन नंबर वन जो है आपका क्वेश्चंस किसमें से आएंगे, किस बेसिस पे होंगे, आपका वर्ल्ड ऑफ वर्क में से, कार्य जगत में से। और ऑप्शन नंबर टू जो है आपका वो है आपका फैसिलिटेटिंग अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन, प्रारंभिक शैवकालीन शिक्षा का सुगमीकरण। तो इससे रिलेटेड आपके जो है ऑप्शन टू में क्वेश्चंस आएंगे। तो ऑप्शन नंबर वन में आपके किस किस टाइप के क्वेश्चंस दे रखे हैं स्टूडेंट्स, आप यहाँ पर देख सकते हैं। Realistic person refer which occupation out of the following. तो रियलिस्टिक पर्सन जो है वो किस ऑक्यूपेशन से रिलेट कर रहा है यहाँ पे। यथार्थवादी व्यक्ति निम्न में से कौन सा व्यवसाय पसंद करते हैं। तो रियलिस्टिक जो होते हैं आपको पता है कौन कौन से होते हैं, तो वो आपको एक मार्क्स देगा। यहाँ पर आगे अगर आप ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन देखते हैं, what do understand by licensing, licence से आप क्या समझते हैं, तो उसकी जांच कीजिए, एग्जामिन कीजिए, दो मार्क्स मिलेंगे। इससे रिलेटेड क्वेश्चंस तो स्टूडेंट्स काफ़ी सारे आसान होते हैं वर्क ऑफ वर्ल्ड में से। Describe any two characteristics of stage of vocational development of age range fifteen to twenty five years, यहाँ हिंदी में लिख रखा है, आप देख सकते हैं इसको। ट्वेंटी नाइन है, list some situation when a career adjustment become important. उन परिस्थितियों की सूची बनाइए जहाँ कैरियर संयोजन अनिवार्य हो जाता है। जब आप बड़े हो जाते हैं तो आपको कोई ना कोई एक तो अपना ऑक्यूपेशन चुनना पड़ता है। थर्टीएथ क्वेश्चन भी आप देख सकते हैं, छः मार्क्स का है, काफ़ी ज़्यादा मार्क्स का है। करियर प्लानिंग, अपने करियर नियोजन, आप पढ़ रहे हैं, अपना करियर बनाने के लिए पढ़ रहे हैं, तो इससे बेसिस आप अपनी लैंग्वेज में भी लिख सकते हैं। और यहाँ पर आपका चाइल्डहुड से, चाइल्डहुड एजुकेशन से आएगा आपका क्वेश्चन, वो क्या है आपका twenty six, children often learn the habit of telling lies when the discipline is.
जो आपके बच्चे में झूठ बोलने की आदत का अक्सर विकास हो सकता है यदि अनुशासन डिसिप्लिन नहीं होगा तो बेसिकली बच्चे झूठ बोलेंगे ही बोलेंगे, क्योंकि बच्चे जो हैं वो बड़ों से देख के सीखते हैं। ट्वेंटी सेवन था व्हाट आर प्ले सेंटर्स, जो खेल केंद्र हैं वो क्या हैं, आपको एग्जामिन करना है। उसके बाद आप क्वेश्चंस देख सकते हैं किस हिसाब से आपको दे रखे हैं, ट्वेंटी एट, ट्वेंटी नाइन, थर्टी। तो इस तरीके से आप क्वेश्चन सारे अटैम्प्ट करेंगे स्टूडेंट्स। यहाँ पे वीडियो को पॉज कर सकते हैं, आप देख सकते हैं। एंड आई होप स्टूडेंट्स आपको वीडियो जो है वो अच्छे से समझ आ गई होगी कि आप एग्जाम्स के लिए पूरा प्रिपेयर हैं। अब इसके मैंने आपको पहले बताया था, अगर सॉल्यूशंस चाहिए तो आप हमें बता सकते हैं, हम उसकी वीडियो सेपरेट बना देंगे बिल्कुल, बट कमेंट करके बताइए। तो वीडियो को स्टूडेंट्स शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट करना तो बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि उसी से आपको सॉल्यूशन मिलेंगे। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा स्टूडेंट्स, क्योंकि हम आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं। तो।